दोस्तों, क्या आप भी इस तरह का फेरी का काम करते हैं और उधारी देने से है परेशान? तो वीडियो को लगातार देखिए, लास्ट तक देखिए। इसी के ऊपर हम आज बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, बात यह है कि बहुत सारे लोगों के मुंह से सुनते हैं कि उधार अगर काम नहीं करेंगे, उधारी सामान नहीं बेचेंगे तो नहीं बिकेगा, कमाई नहीं होगा। लेकिन दोस्तों मैं नहीं मानता, क्योंकि हमने फेरी लगभग चार पाँच साल से कर रहा हूँ, तो मेरा पूरा एक्सपीरियंस हो गया है मुझे कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि उधार दे या न दे, ग्राहक को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उधारी लेने के लिए तो बहुत जोर करता है, लेकिन उधारी हम नहीं बेचेंगे तो हमको फ़र्क पड़ेगा, ग्राहक को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसको तो उधार लेना है। फ़र्क तो हमें पड़ेगा। फ़र्क ये पड़ेगा हमको कि दोस्तों, एक तो टेंशन बना रहेगा कि हमको उधारी मांगना है, और अगर हमको दूसरे एरिया में मुझे जाना है आज, तो उधारी मांगने के चक्कर में दूसरे एरिया में नहीं जा पाएंगे। टेंशन बना रहेगा कि हमको उधार मांगना है। दूसरी बात, अगर उधार दे दिए हैं तो उधार मांगने अगर जाएंगे तो समय वेस्ट होगा। वहाँ पे जाएंगे तो बिकेगा, उधारी के बहाना से मांगने जाएंगे तो बिकेगा दूसरा आइटम, लेकिन समय वेस्ट ज़्यादा होगा। अभी के समय में दोस्तों उधार बेचना भी नहीं चाहिए, क्योंकि दोस्तों तीन चार साल पाँच साल पहले की बात है, तो उस समय इतना ज़्यादा लोन नहीं लेता था आदमी, गांव के आदमी लोग, जिसकी वजह इतना खर्चा भी नहीं था, जिसकी वजह से सबके पास पैसा रहता था, तो उधार देते थे, तो जब भी जाते थे पैसा लेने तो मिल जाता था। लेकिन इस समय ऐसा हो गया कि हर कोई ऐसा ही कोई कोई आदमी है जो लोन नहीं लिया है, कर्ज नहीं लिया है, नहीं तो हर कोई के पास कुछ न कुछ लोन लिया है, तो हर कोई जो है ना हफ्ता में महीना में लोन भरता है, जिसके वजह से उसके पास हाथ में पैसा ही नहीं रहता है। और जब उसके हाथ में पैसा नहीं रहेगा तो आप अगर उधार दिए हैं और पैसा लाने जाएंगे तो बहाना बनाएगा कि लोन भर दिए तो ये किए वो किए, खर्चा हो गया, दूसरे को दे दिए। इसलिए दोस्तों इस समय उधार देना ही नहीं चाहिए। और अब आता है बात कि उधार देने से मना कैसे किया जाए, कैसे रोका जाए उधार देने से। तो दोस्तों ये आपको क्लियर करना है। जैसे कि हम बेच रहे हैं तो हम उधार बेचे कि नहीं बेचे, हमें अपने माइंड में बैठाना है कि हम उधार नहीं बेचेंगे, चाहे जो कुछ भी हो जाए हम उधार नहीं बेचेंगे तो नहीं बेचेंगे। हाँ, ऐसे एक आध आदमी, एक आध कस्टमर आ जाता है वो ऐसा जो ज़्यादा मजबूर है, ऐसे तो सब उधार लेने लेते समय सब मजबूरी बताता है, लेकिन हमको उसके बात में नहीं आना है, क्योंकि हम पहले ही अपने मन में बैठा लिए हैं कि हम उधार नहीं बेचेंगे तो नहीं बेचेंगे, चाहे जो हो जाए, उधार बेचना ही नहीं है। उधार बेच देंगे तो सामान हमारे पास दोस्तों ख़त्म हो जाएगा, तो आगे जब जाएंगे फिर करते करते आगे बढ़ेंगे तो सामान रहेगा ही नहीं, और कोई कस्टमर उस सामान का मांग कर दिया, रहेगा नहीं तो बिकेगा कैसे।
और वही सामान अगर रहे है तो यहाँ पे उधार अगर नहीं दे रहे हैं, आगे बढ़ के अगर वो सामान अगर कोई खोज लिया तो रहेगा तो बेच देंगे, तो नकद हमको प्राप्त हो जाएगा, तो नकद बिक जाएगा। कोई भी सामान जो है ना रुकता नहीं है। सामान कहता है कि आप पकड़ के रहो, मैं तो कहीं भी बिक जाऊंगा। इसलिए दोस्तों उधार देने में कंट्रोल करना आपको ही पड़ेगा, आपको माइंड में बैठाना पड़ेगा। कहता है ना क्रिया खाया हुआ, हाँ मैं क्रिया खाया हूँ कि उधार नहीं बेचूंगा, उधार बेच दूंगा और उसके बाद में मैं भिखारी की तरह घूमता रहूँगा। एक तरह से मांगना तो भीख मांगना ही है, तो ये भीख मांगने के बाद तो अलग हो गया। लेकिन दोस्तों अपना पैसा दूसरे को उधार दे करके अपने पैसे के लिए ही बार बार उसके पास जाना, उधार नहीं देंगे तो वो क्लब के बोलेगा, लेकिन जब उधार देने के बाद मांगने जाएंगे तो हमको क्लब के बोलना पड़ेगा, साथ में सिहर के रहना पड़ेगा और उसको सब बहुत छोटा बन के मांगना पड़ेगा। फिर भी कितना निहोरा करने पर फिर देगा, वो भी देगा कैसे, अगर पचास रुपये उधार लगाए हैं तो चालीस रुपये तीस रुपये ऐसे करके देगा, पता ही नहीं चले। तो उससे अच्छा है कि उधार बेचूंगा ही नहीं, भले सामान बिके या ना बिके। और सामान ना बिकने का सवाल ही नहीं है। अगर उधारी बेच रहे हैं तो पाँच दिन में बिकता है, वो एग्जाम्पल बोलते हैं। वहीं पर उधारी अगर नहीं बेचेंगे तो आठ दिन में बेचेगा, लेकिन नगद पैसा तो रहेगा ना, किसी के दूरा पर बार बार पैसा मांगने के झंझट तो नहीं रहेगा। और एक बात बोलते हैं कि अगर कोई बात हो गया, आप फेरी पर नहीं जा पाए, तो ये तो बात नहीं, नहीं रहेगा कि अफसोस नहीं रहेगा कि उधारी भी है, उधारी मांगने भी जाना है, ये तो नहीं रहेगा। जो भी पैसा रहेगा कैश रहेगा, हमारे पास रहेगा, और जो पैसा फंसा है तो हमारे पास ही है सामान के बदला में, तो टेंशन नहीं रहेगा, पूरा क्लियर रहेंगे, अच्छा लगेगा, महसूस, अच्छा महसूस होगा, काम करने में भी मन लगेगा, फेरी करने में भी मन लगेगा। एक और बात दोस्तों, अगर आप फेरी कर रहे हैं तो नए नए एरिया में जाकर फेरी करते हैं तो उससे भी अच्छा सेल होता है, अच्छा अर्निंग होता है। इसलिए क्योंकि दोस्तों नए नए एरिया में जाते हैं तो नए नए कस्टमर से मेल होता है, मिलते हैं, उधर का रेट भाव मालूम पड़ता है, उस तरफ किस तरह का बिक्री है वो मालूम पड़ता है। किसी एरिया में कम बिक्री होता है, किसी एरिया में ज़्यादा बिक्री होता है। आपको कॉन्फिडेंस जो है ना, कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाना पड़ेगा। कॉन्फिडेंस लेवल दोस्तों कैसे बढ़ेगा, तो आपको लगातार काम करना पड़ेगा। फेरी कर रहे हैं तो लगातार फेरी करना पड़ेगा, इसकी वजह से जो है ना कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपको यह विश्वास हो जाएगा कि हाँ, अगर मैं उधारी नहीं भी बेचूंगा ना फिर भी मेरा सामान बिकेगा और बहुत बिकेगा। इसलिए कि सामान रुकता नहीं है, जिसको ज़रूरी होगा वो लेगा ही, जिसको पास पैसा होगा लेगा, नहीं पैसा होगा नहीं लेगा, लेकिन उधारी से तो बचे रहेंगे ना, सामान हमारे पास रहेगा। जब फेरी करते हैं तो आपने फेरी कर रहे होंगे तो आप तो ये तो मन में बैठा के चलते होंगे ना कि हमको इतना एरिया आज घूमना है। मान लेते हैं कि आप घर से जब चले हैं तो आप सोच के चले हैं कि पाँच छः गांव, सात गांव, दस गांव घूमेंगे, तो उसको जो है ना पंद्रह गांव, बीस गांव ऐसे करके उसका जो है ना थोड़ा बारह ही लक्ष्य बना ले कि हमको इतना गांव घूमना ही है। और जब आप फेरी कर रहे हैं, बिक्री होगा तो उतना गांव घूम ही नहीं पाएंगे जितना आप लक्ष्य बनाए होंगे, थोड़ा ज़्यादा लक्ष्य बनाएंगे तो। तो अगले दिन जो है ना फेरी करने का और भी आपका ध्यान उस पर जाएगा कि हाँ उस एरिया में कल घूमना था, नहीं घूमे, तो आज चल करके उस एरिया में घूमेंगे। तो दोस्तों एक बात तो आपको अगले दिन के लिए प्रेरणा मिल जाएगा कि हाँ हमको घूमना है, तो अगले दिन पूरे उत्साहित से जाएंगे फेरी करने, और उस दिन भी कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा रहेगा। साथ ही साथ उस दिन भी अगले दिन जब जाएंगे तो उस दिन भी आपको लक्ष्य बनाना है कि हाँ कल इतना नहीं घूमा था तो इस एरिया में घूमूंगा, फिर उसके बाद भी इससे थोड़ा और बड़ा लक्ष्य बना करके उस एरिया में घूमूंगा। और ऐसे करके जो है ना आप बड़े लक्ष्य बना करके फेरी जब कीजिएगा तो उधारी देने से भी मना कर सकते हैं, फिर भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि हाँ कस्टमर टूटेगा या ग्राहक टूटेगा। लगातार काम कर रहे हैं, इसके वजह से आप और तेज होते जा रहे हैं। जिस जो भी चीज़ का फेरी कर रहे हैं उसमें भी आप बेहतर और होते जा रहे हैं। क्योंकि दोस्तों पत्थर को घिस घिस करके मूर्ति जब बनाया जा सकता है तो कोई भी काम को लगातार कर कर के जो है ना उसमें भी आप चमक सकते हैं और बेहतर बन सकते हैं। अच्छा मूर्ति के जैसा अच्छा बहुत ही अच्छे लेवल पर जा सकते हैं। हर अलग अलग एरिया में जा कर के फेरी करना चाहिए, फेरी कीजिए, जिससे सेल और अर्निंग दोनों बढ़ेगा। अलग अलग एरिया में कैसे जा कर के फेरी कर सकते हैं तो ये ऐसे होगा जब आप उधार नहीं बेचेंगे, क्योंकि जब आप उधार बेचते हैं तो थोड़ा ही दूर में, थोड़ा ही दूर के एरिया में जो है ना फंसे रह जाएंगे, जिसकी वजह से नए नए एरिया में जा भी नहीं पाएंगे। तो इसलिए दोस्तों अपने माइंड सेट को क्लियर करके माइंड में बिठा लीजिए कि हमको उधार नहीं बेचना है तो नहीं बेचना है। और डेली आप घूमते हैं, अगर दस गांव घूम रहे हैं, एग्जाम्पल दे रहे हैं, दस गांव आप घूम रहे हैं, घर से जब चलते होंगे तो आप मूड बना के चलते होंगे कि हाँ हमको इतना गांव घूमना है, इतना एरिया घूमना है। तो जब आप घर से चल रहे हैं तो अगर आप दस गांव का लक्ष्य बना के चल रहे हैं कि हमको दस गांव घूमना है तो दस गांव के बदला पंद्रह गांव लक्ष्य बना। इससे ये होगा कि आप बारह लक्ष्य बनाएंगे तो आप शाम होते होते तक जो सेल होगा तो वहाँ पहुँच ही नहीं पाएंगे, जिसकी वजह से अगले दिन तो फेरी पर जाने के लिए मोटिवेट रहेंगे ही, साथ में आप उधार भी नहीं देंगे, क्योंकि आप ये सोच के चले हुए हैं कि हमको इतना गांव घूमना है तो बिकेगा ही। और दोस्तों एक और बात, आप लगातार काम कीजिए, कोई भी फेरी करते हैं, कोई भी काम करते हैं, लगातार कीजिए, जिससे और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। लोग कहते हैं कि ग्राहक भगवान का रूप होता है। हम भी मानते हैं दोस्तों कि ग्राहक भगवान का रूप होता है, लेकिन उधार मांगने वाले ग्राहक से दूर ही रहना चाहिए। हाँ, ग्राहक को भगवान मानते हैं तो उससे अच्छा व्यवहार कीजिए, अच्छे से बात कीजिए, प्रेम से बोलिए, प्रेम से बात कीजिए, लेकिन लेन देन में उतना प्रेम नहीं होना चाहिए। उधारी लेन देन में उधारी से कस्टमर टूटता बहुत है। बहुत सारा ग्राहक इस तरह का होता है, जब आप उधार उसको दे देंगे तो उसको ये भी डर रहेगा कि हमको उधार देना है, उससे माल लेंगे, सामान लेंगे तो उधार देना पड़ेगा, उधार मांगेगा। इसलिए जब उसके सामने आप जाएंगे तो आपसे सामान ही नहीं लेगा, दूसरे से ले लेगा, आपको उससे लेगा ही नहीं। तो ग्राहक भी टूटता है उधार देने से, इसलिए उधार देने से पूरा मना कर दीजिए। जब हम अच्छे से कस्टमर से बात करेंगे मुस्कुराहट के साथ और अच्छा दाम पर उसको सामान देंगे तो ग्राहक ऐसा हो ही नहीं सकता है कि दूसरे की तरफ मुंह मोड़ेगा। इसलिए अच्छे से बात कीजिए मुस्कुराहट के साथ और अच्छे रेट में सामान दीजिए। और एक और बात, बहुत सारे भाई लोग ऐसा भी करते हैं कि ग्राहक के साथ गलत करते हैं। गलत ये करते हैं कि जैसे कि वो देख रहे हैं सामान तो उसको दिखाया अच्छे क्वालिटी के सामान, अच्छा सामान, और देने के समय कोई दूसरा दे देता है, तो इससे भी थोड़ा फर्क पड़ता है और ग्राहक टूटता है। इसलिए जो सामान आप दिखा रहे हैं वही सामान दीजिए, अच्छा रेट में दीजिए, दूसरे किसी फेरी वाला से ज़्यादा ना हो, उससे पाँच रुपया कम ही रहे लेकिन ज़्यादा ना रहे। और सामान भी अच्छा दीजिए, मुस्कुराहट के साथ बात भी कीजिए, उसका व्यवहार भी कीजिए, तो आप उधार नहीं बेचेंगे, उधारी काम नहीं करेंगे, फिर भी आपका काम बहुत चलेगा, सेल भी बढ़ेगा और नहीं भी बढ़ेगा और नए नए एरिया में भी जा सकेंगे, क्योंकि उधारी से पूरी तरह से फ्रीडम रहेंगे, फ्री रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का इस वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट कीजिए, अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह का और भी वीडियो देखना चाहते हैं, आपको क्या सपोर्ट चाहिए, हम इसी तरह से आपको सपोर्ट कर सकते हैं, समझा करके, बता करके और अपने लाइफ के एक्सपीरियंस से बता सकते हैं। और बहुत सारे भाई का कमेंट आ रहा था कि आप कहाँ से हैं, आप अपना एड्रेस दीजिए, मैं भी आऊँगा, आपसे आठ दस दिन एक महीना सीखूँगा फिर जाऊँगा। तो दोस्तों ये जो है ना लाइफ स्ट्रगलिंग लाइफ है, लाइफ में आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो आप जहाँ है वहीं से शुरू कर सकते हैं, जितना है उतना ही से शुरू कर सकते हैं और अपना दिमाग भी लगा सकते हैं। आप हमारे पास आइएगा भी तो मैं सेल्फ आपको बता सकता हूँ, लेकिन काम तो आपको ही करना पड़ेगा, काम पर आपको ही जाना पड़ेगा, आपको ही फेरी करना पड़ेगा, आपको ही ग्राहक को हैंडल करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों आप जहाँ है वहीं से वीडियो देखते रहिए, समझते रहिए और आपको किसी तरह का सपोर्ट चाहिए तो इसी तरह से आप कमेंट कीजिए, उस पर मैं वीडियो बना करके आपको जो भी प्रॉब्लम हुआ उसका मैं समाधान करने की कोशिश करूँगा। ये हमारा लक्ष्य है कि जो भी भाई लोग का कमेंट है वो मैं आप लोगों के बीच में उस कमेंट का उत्तर दे सकूं, वीडियो के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से। कमेंट से, कमेंट के माध्यम से होगा तो कमेंट के माध्यम से, नहीं तो वीडियो के माध्यम से, क्योंकि वीडियो के माध्यम से अगर सपोर्ट करेंगे आपका जो भी कमेंट होगा तो जितना भाई का अगर आपके जैसा प्रश्न होगा वो सबको उत्तर मिल जाएगा। लेकिन अगर सिर्फ आपका ही मुझे लगेगा कि सिर्फ आपका ही ये प्रश्न है तो मैं कमेंट द्वारा ही आपका उत्तर दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर से किसी और न्यू ब्लॉग्स के साथ। अभी के लिए इतना ही, bye bye, best of luck.